दोस्तों photoshop ने अभी फ़िलहाल एक नया टूल लॉन्च किया है और उसका नाम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं remove tool. और ये remove tool आपको इसमें स्पॉट हीलिंग ब्रश टूल का जो ग्रुप है, healing brush tool, patch tool, उस ग्रुप में आपको remove tool यहाँ पे दिखाई देगा। जैसे मैं इस remove tool को सेलेक्ट करूँगा और इस फोटो में आप देख सकते हैं ये बहुत ही खूबसूरत फोटो है, लेकिन बहुत सा पब्लिक यहाँ पे होने के कारण इस फोटो की खूबसूरती यहाँ से चली गई है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस remove tool से सिंपल जो भी सब्जेक्ट को, जो भी ऑब्जेक्ट को हमें यहाँ से निकालना है, सिंपल ब्रश को यहाँ से घुमाएंगे और वो ऑब्जेक्ट यहाँ से निकल जाएगा। उसी तरह से हम इन छोटे-छोटे जो ऑब्जेक्ट है इनको भी यहाँ से सिंपल ब्रश से लेंगे, ब्रश सेलेक्ट करेंगे और ये यहाँ से निकल जाएंगे। और यहाँ पे ये जो छोटे-छोटे पोल है इसको भी हम यहाँ से हटा देंगे। तो दोस्तों आपने यहाँ पे देखा कितने कम समय में हमने जो भी ऑब्जेक्ट थे यहाँ से हमने remove tool के मदद से यहाँ से हटा दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस टूल को किस तरह से यूज करना है मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे हम अगला इमेज देखते, देखते हैं, ठीक है। तो इस इमेज में समझो मुझे ये या जो यहाँ पे जो दीवार पे ये जो लाइटिंग का बोर्ड है, यहाँ पे जो, अ, जो ऑब्जेक्ट है इसको मुझे रिमूव करना है। तो सिंपल मैं क्या करूँगा, यहाँ से remove tool को सेलेक्ट करूँगा। सेलेक्ट करने के बाद अगर आप चाहिए तो यहाँ पे अलग से एक ब्लैंक लेयर ले सकते हैं। ब्लैंक लेयर लेने के बाद आपका जो भी काम है वो नॉन डिस्ट्रक्टिव पद्धति से, नॉन डिस्ट्रक्टिव के वे से हो सकता है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, रिमूव आफ्टर ईच स्ट्रोक। अगर आपको इस, इसको अगर आप हटा हटा देंगे तो आपको मैन्युअली काम करना पड़ेगा। तो जैसे मैंने इसको हटा दिया, यहाँ पे सैंपल ऑल लेयर कर दिया, ठीक है। और यहाँ से मैंने सिंपल यहाँ पे एक क्लिक किया, फिर उसके बाद यहाँ पे एक क्लिक किया, तो एक लाइन में सब ये आ गया। फिर उसके बाद मैंने इस बोर्ड को सेलेक्ट किया, ठीक है। फिर उसके बाद ये पोल को यहाँ पे ये जो पाइप है इसको मैंने सेलेक्ट किया। अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आपको ओके का बटन दिखेगा, यहाँ पे मैं ओके करूँगा, ठीक है। तो ये काम आपको आप मैनुअल तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो मैनुअल तरीके से आपको क्या है कि सिलेक्शन के लिए और अच्छा सा एरिया मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो शेडो वाला हिस्सा है ये रह गया है, तो इसे भी हम यहाँ से सिंपल इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे।
यहाँ पे ये सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से ओके करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद इस एरिया को, इस बोर्ड को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, ये शेडो वाला हिस्सा भी इसके साथ ले लेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। फिर हम इस तरह से इस ऑब्जेक्ट को भी सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लेयर पैनल में दो लेयर बन के आ गई है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, ये लेयर को ऑन कर देता हूँ। आल्ट बटन प्रेस करके मैंने इस लेयर के आई को, आई का जो आइकॉन है यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो आप ये लेयर देख सकते हैं। तो इस लेयर में आप देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ पे हमने remove tool चलाया था उस जगह पे इसने ये सारे पिक्सल को यहाँ पे पैच कर दिया है, ठीक है। तो जैसे कि अभी जो भी हमने अभी इस इमेज में जो काम किया ये सब मैनुअली काम किया। तो अगर आपको ऑटो काम करना है तो क्या करना है, सिंपल यहाँ पे हम नेक्स्ट इमेज पे जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे ये जो ऑप्शन है इसको हम ऑन कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे इस ऑप्शन को ऑन कर देंगे। फिर उसके बाद जहाँ पे भी आपको remove tool चलाना है, सिंपल आपको यहाँ पे इस एरिया को सेलेक्ट करना है, जो पार्ट आपको हटाना है उसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और माउस का बटन छोड़ देंगे, ठीक है। फिर हम आगे आ, अगली इमेज देखते हैं। तो इस इमेज में आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे जो थैली है, यहाँ पे जो बैग है, इसको हमें रिमूव करना है और इसके पीछे जो पैटर्न है वो पैटर्न भी हमें रखना है। तो हम पैच टूल यूज़ करेंगे तो पैच टूल क्या करता है कि आजू बाजू के जो भी पिक्सल है उसको कॉपी करता है, वहाँ पे रख देता है। कंटेंट अवेयर टूल में भी सेम वैसे होता है, लेकिन अभी जो remove tool जो आया है वो remove tool क्या करता है कि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से एक मशीन लर्निंग यूज करके उसमें मैथमेटिकल कैलकुलेशन करता है और उस पिक्सल को वो वहाँ से सेट कर देता है, जिससे वो पैटर्न पैटर्न फिक्स रहे, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे remove tool को मैंने ले लिया, remove tool, और सिंपल इस एरिया को मैं सेलेक्ट करूँगा। तो इस तरह से ये ऑटोमेटिकली जो मैथ्स का जो कैलकुलेशन है इसमें वो एआई की मदद से यहाँ पे वो फिक्स कर देगा, ठीक है। अगर एक बार में भी ये सेटिस्फेक्शन नहीं देता तो आपको इस ब्रश को दोबारा चलाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम अगली इमेज देखते हैं। तो ये इमेज पहले ऐसे थी, फिर मैंने इस remove tool का यूज करके इस तरह से ये इमेज मैंने यहाँ पे बना के रखी है। तो इस remove tool का आपको रिटचिंग में भी बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। तो इस remove tool को अगर आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं कंट्रोल के बटन दबाऊंगा तो यहाँ पे आपको इमेज प्रोसेसिंग का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पे इमेज प्रोसेसिंग में आपको remove tool प्रोसेस, तो ये किस तरह से होनी चाहिए। तो यहाँ पे आपने देखा कि मैंने जो remove tool का जो यूज़ किया था वो बहुत ही फास्ट तरीके से किया था। अगर आपको मोर स्टेबल चाहिए तो आप यहाँ पे मोर स्टेबल पे करो। मोर स्टेबल से क्या होगा कि ये थोड़ा सा स्लो हो जाएगा, लेकिन आपका काम एकदम परफेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आपके हिसाब से ही आप कैसा काम करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम ओके करेंगे तो समझो यहाँ पे मैं इस इमेज को वापस से डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे सैम्पल ऑल लेयर, अभी सैम्पल ऑल लेयर आप रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। यहाँ पे remove tool ईच स्ट्रोक को ऑन करेंगे और सिंपल इसको यहाँ से ऐसा सेलेक्ट करेंगे तो ये थोड़ा सा स्टेबल सिलेक्शन करेगा और थोड़ा सा स्लो हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमें प्रोसेसिंग के लिए थोड़ा सा रुकना पड़ेगा। ठीक है, तो ये इस तरह से एकदम प्रॉपर सिलेक्शन या फिर प्रॉपर वो जो पैच है वहाँ पे करके देगा। तो ठीक है, तो इस तरह से ये remove tool आप यूज़ कर सकते हैं। और ये जो नया photoshop है ये आपको कहाँ से मिलेगा, क्योंकि जो photoshop हम यूज़ करते हैं रेगुलर स्टेबल वर्जन, तो इस photoshop स्टेबल वर्जन में ये आपको नहीं दिखाई देगा। यहाँ पे मैं आपको मेरा वर्जन दिखा देता हूँ। यहाँ पे विंडोज़ में आपको हेल्प में अबाउट photoshop में आपको इस photoshop में आप देख सकते हैं ये एडोबी का adobe photoshop का बीटा वर्जन है और इसका जो रिलीज़ है 24.5 रिलीज़ है। ठीक है, तो अगर आप इस photoshop का यूज़ करना चाहते हैं, adobe photoshop beta version अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा। तो वहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे जैसे आप जाएंगे इस लिंक के ऊपर तो यहाँ पे आपको डाउनलोड क्रिएटिव क्लाउड का एक ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप इसे डाउनलोड क्रिएटिव क्लाउड करेंगे तो आपको वहाँ पे जीमेल से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको अगर आप सब्सक्रिप्शन पैक यूज़ कर रहे हैं photoshop का तो ही आपको ये बीटा वर्जन आपको यूज़ करने को मिलेगा। तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरह का क्रिएटिव क्लाउड का डेस्कटॉप वर्जन आ जाएगा। तो यहाँ पे आप ऐप्स पे जाएंगे, ऐप्स पे जाने के बाद ये आप, आपके सारे ऐप्स यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैं अपना खुद का सब्सक्रिप्शन प्लान यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे ये ईजिली अवेलेबल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे बीटा ऐप्स करके एक ऑप्शन है। तो जैसे आप बीटा ऐप्स पे जाएंगे तो आपको photoshop beta यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे ओपन है। तो ये जैसे यहाँ पे बाकी की जो सॉफ्टवेयर है यहाँ पे इंस्टॉल का बटन आपको ये यहाँ पे दिखाई देगा। तो जैसे आप इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पे ओपन हो जाएगा और आप इसको यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये बीटा photoshop का वर्जन आप यूज कर सकते हैं। और इस बीटा वर्जन में आपको एक नया फीचर यहाँ पे देखने को मिलेगा, ये जो टूल बार है इसको आप यूज कर सकते हैं। ये एक नया ऑप्शन यहाँ पे आ गया है, तो इसको कैसे यूज कर सकते हैं, ये हर एक इमेज के ऊपर ये आ जाएगा आपके पास। यहाँ पे मैं कुछ इमेज यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, समझो अभी ये इमेज है, जैसे मैंने इमेज ओपन की तो ये इमेज के साथ वो आप ये भी ओपन हो गया। तो इसको यहाँ से क्लिक करके आप इसको यहाँ से यहाँ रख सकते हैं, यहाँ पर रख सकते हैं, कहीं पे भी रख सकते हैं। और जैसे कि अभी पहले हम क्या करते थे, पहले सेलेक्ट सब्जेक्ट के लिए हम डब्ल्यू बटन प्रेस करके, मतलब यहाँ से जो क्विक सिलेक्शन टूल या भी कोई भी सिलेक्शन टूल लेते थे, यहाँ पे सेलेक्ट सब्जेक्ट करते थे, फिर सेलेक्ट एंड मास्क में जाते थे। तो ये सारा झंझट यहाँ से ख़त्म हो गया है। हम सिंपल यहाँ पे सेलेक्ट सब्जेक्ट यहाँ से क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हैं और ये हमारा सब्जेक्ट सेलेक्ट हो गया। फिर उसके बाद यहाँ पे दूसरा जो हमारा जो टूल बार है इसमें दूसरा ऑप्शन आ गए। इसमें हम select border, smooth selection, expand selection, contract selection, feather selection, जो हम यहाँ पे सेलेक्ट करके जो करते थे ये सब ऑप्शन यहाँ पे आ गए। फिर उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सिलेक्शन इन्वर्स करना है या नॉर्मल सिलेक्शन करना है। फिर उसके बाद यहाँ पे आप आ, जो भी सिलेक्शन है उसको आप सेलेक्ट करना चाहते हैं ट्रांसफॉर्म कंट्रोल से, तो ये भी आप इसे कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको इसको मास्क लगाना है, आप यहाँ से मास्क लगा सकते हैं। यहाँ पे मैं कंट्रोल जेड करूँगा। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको कंटेंट अवेयर फील यूज़ करना है, फील कलर करना है, फील पैटर्न करना है, foreground, background colour, black, white, fifty percent grey, ये आप यूज कर सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे hide bar, reset bar position, pin bar position, तो इस तरह से इस बार को आप चाहिए तो कहीं पे भी रख सकते हैं। तो ये एक नया फीचर यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे मैं कंट्रोल डी करूँगा। समझो यहाँ पे मुझे कुछ इस इमेज में बैकग्राउंड मुझे ऐड करना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सिंपल इस फोटो को यहाँ से लॉक हटा दूंगा। यहाँ पे एक कंट्रोल प्रेस करके इस ब्लैंक लेयर को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे प्लेस एम्बेडेड करूँगा और एक बैकग्राउंड यहाँ से लेके आऊँगा। तो यहाँ पे मैंने इस बैकग्राउंड को यहाँ पे प्लेस एम्बेडेड किया और इसको मैं थोड़ा सा इमेज के हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ। यहाँ से एंटर प्रेस करूँगा। अभी आप देख सकते हैं इस इमेज के पीछे ये बैकग्राउंड है। तो मुझे सिंपल मैं क्या करूँगा, इस ये लेयर को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से इस टूल बार को यहाँ पे सिंपल रिमूव बैकग्राउंड करूँगा। तो ये एक ही क्लिक में हमारा बैकग्राउंड यहाँ से रिमूव हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से ये नया photoshop आप यूज कर सकते हैं। और इसे किस तरह से यूज़ करना मैंने अभी आपको बता दिया। इस वेबसाइट पे जाओ, क्रिएटिव क्लाउड डाउनलोड करो, आपका जीमेल आईडी इससे लॉगिन करो और ये आपको सात दिन के लिए ट्रायल मिलेगा। अगर पहले से आप सब्सक्रिप्शन प्लान यूज़ कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप जो नए यूज़र है उनको यूज़ कर रहे हैं तो आपको इस तरह से यूज़ करना है। ठीक है, तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ Share करना और इस सब्जेक्ट के बारे में अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट करना ना भूलना दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।